है केजरीवाल सरकार से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर।
ये खबर केजरीवाल सरकार से जुड़ी हुई है कि कैसे केजरीवाल सरकार के कामकाज के तरीकों को लेकर ये खुलासा हम लोग करने जा रहे हैं। कल supreme court में केजरीवाल सरकार की तरफ से RRTS यानी कि regional rapid transit system को लेकर फंड्स नहीं होने की बात कही गई थी, जिसके बाद अब हम ये खुलासा करेंगे कि कैसे केजरीवाल सरकार के पास ऐसी स्थिति नहीं है कि उनके पास फंड्स नहीं है। केजरीवाल सरकार की तरफ से कहा गया था कि उनके पास फंड्स नहीं है, लेकिन सूत्रों के हवाले से जो पेपर हमारे पास आए हैं वो इस ओर इशारा करते हैं कि कितना फंड्स केजरीवाल सरकार के पास है। साथ ही जो सबसे बड़ी बात है वो ये कि आपको हम ग्राफिक्स के जरिए ये दिखाएंगे कि कब कब केजरीवाल सरकार ने विज्ञापन में किस किस तरीके से खर्चा किया। सबसे पहले सबूत नंबर 1 आपके सामने रख रहे हैं। ये पेपर देख लीजिए जिसमें केजरीवाल सरकार का बजट है और इसे ध्यान से देखिए कि इसमें केजरीवाल सरकार ने खुद बताया है कि उनके पास बजट सरप्लस है, यानी कि जितनी योजनाएं थी उन पर तमाम खर्चों के बावजूद जो पैसे केजरीवाल सरकार के पास बचे उनकी डिटेल हम आपको सामने रख रहे हैं। साल 2019 से 20 के बीच में पूरा खर्चा करने के बाद केजरीवाल सरकार के पास सरप्लस 5,900 करोड़ रुपए बचे।
बिल्कुल, और इसके और डॉक्यूमेंट्स भी हम दिखा रहे हैं पुलकित की किस तरीके से खुद arvind kejriwal ने यह कहा था कि हमारा बजट जो है वो सरप्लस है।
ये सामने तस्वीर देखिए,
देखिए साल 2019 और 20 में 5,900 से ज्यादा, 900 करोड़ रुपए से ज्यादा उनके पास सरप्लस अमाउंट बाकी था सरकार के पास। साल 2020 और 21 में 11,292 करोड़ सरकार के धनराशि में, सरकार के लॉकर में सरप्लस था, यानी कि इतना अमाउंट 11,000 करोड़ से ज्यादा जिसका इस्तेमाल नहीं हुआ, इसके बावजूद उसकी फंड अलॉटमेंट नहीं की गई।
ये तमाम पेपर हमारे पास मौजूद हैं कि किस तरीके से साल 2021 और 22 में भी 11,000 करोड़ से ज्यादा सरप्लस का बजट केजरीवाल सरकार के पास मौजूद था और उसके बाद 22 और 23 यानी कि इस साल के आखिर में भी 14,346 करोड़ का सरप्लस बजट है। ये सूत्रों के हवाले से हमारे पास ये पेपर आए हैं जो इस ओर इशारा करते हैं कि केजरीवाल सरकार के पास बजट की कोई कमी नहीं है। और ये कई बार केजरीवाल खुद भी कह चुके हैं कि सरकार चलाना कोई उनसे सीखे कि किस तरीके से दिल्ली सरकार को उधार से निकाला और एक अच्छा खासा बजट दिल्ली सरकार आज लेकर चलती है।
बिल्कुल, और देखिए पिछले 3 साल के आंकड़े पुलकित इस वक्त हम दिखा रहे हैं, लेकिन अब ऐसे में सवाल यह भी उठ रहा है कि जब सरकार के पास इतना सरप्लस बजट है तो फिर दिल्ली सरकार RRTS के हरियाणा राजस्थान कॉरिडोर के लिए अपने हिस्से का पैसा क्यों नहीं दे रही है? क्यों supreme court को इस मामले में दखल देना पड़ा और सरकार से सवाल पूछा गया कि आखिर आपके पास बजट है तो फिर आप इस योजना के लिए अपना बजट देते क्यों नहीं?
और supreme court ने बाकायदा नाराजगी भी जताई है और केजरीवाल सरकार से पिछले 3 साल के विज्ञापन का खर्चा मांगा है, वो भी 2 हफ्ते के अंदर केजरीवाल सरकार को देना होगा। लेकिन Times now Navbharat आपको वो तमाम खर्चे, चाहे वो विज्ञापन से जुड़े हुए हो, चाहे वो सरकार के दूसरे कामों से जुड़े हुए हो, चाहे वो सरकार के सरप्लस बजट से जुड़े हुए हो, हम आज ही आपको दिखा रहे हैं। यानी कि आपको 2 हफ्ते का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर वो तमाम चीजें हम आपके सामने लेकर आए हैं। और इसी के साथ दूसरा पेपर आप ये देख रहे हैं, ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं किस तरीके से केजरीवाल सरकार की जो एक महत्वपूर्ण योजना थी जो छात्रों से जुड़ी हुई थी, उसका पेपर हम आपके सामने रख रहे हैं। यह है बिजनेस ब्लास्टर से जुड़ी हुई कि किस तरीके से बिजनेस ब्लास्टर के लिए 17 करोड़ रुपए के विज्ञापन पर खर्च किए गए। इसी के साथ अगर हम ये समझें कि बच्चों के लिए जो सीड मनी दी गई वो इन विज्ञापन की कीमत से कम थी, यानी कि केजरीवाल सरकार ने बिजनेस ब्लास्टर पर करीब 17 करोड़ रुपए खर्च किए, जिसमें से 60 करोड़ रुपए सीड मनी के नाम पर दिए गए। और साथ ही ये भी कि 150 करोड़ रुपए दूसरे खर्चे किए गए, जिसमें इवेंट था और बच्चों के लिए तमाम जो सुविधाएं जुटाई गई थी उसमें 150 करोड़ रुपए खर्च किए, लेकिन बच्चों को कुल सीड मनी सिर्फ 60 करोड़ मिले, जबकि बिजनेस ब्लास्टर के कैंप और इवेंट पर 150 करोड़ रुपए खर्च किए। ये पेपर आप सामने देख रहे हैं। इसके अलावा दिल्ली शॉपिंग फेस्टिवल भी यहां पर किया गया, जिसपे 8 करोड़ 15 लाख रुपए खर्च किए गए, जबकि ये इवेंट हुआ ही नहीं। यानी कि किस तरीके के खर्चे केजरीवाल सरकार ने किए उसके पेपर हम आपको दिखा रहे हैं।
और देखिए ये राशि वित्तीय साल 2021-22 में खर्च की गई। किस तरीके से एक तरफ इवेंट किए जाने की जानकारी दी गई जिसमें 8 करोड़ से ज्यादा रकम खर्च की गई, लेकिन ये इवेंट ही आयोजित नहीं हुआ। तो फिर आखिर कागजों पे सिर्फ ये पेपर पर जो आंकड़े दिखाए जा रहे हैं, ये पैसे गए कहां? फंड का रोना रोने वाले केजरीवाल सरकार से आखिर ये तमाम सवाल क्यों ना पूछे जनता? क्योंकि केजरीवाल सरकार कह रही है कि RRTS के लिए हमारे पास फंड नहीं है, पैसे नहीं है, तिजोरी खाली हो चुकी है, लेकिन वही सरकार अपने प्रचार प्रसार पर 1151 करोड़ बजट बड़े आराम से खर्च कर देती है। और ये आंकड़ा पिछले 3 सालों का इस वक्त जो हम आपको Times Now Navbharat की स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, साल 2019, साल 2020, साल 2021 और 22, इसके तमाम सबूत भी सूत्रों के हवाले से navbharat के हाथ लग गए हैं। और पुलकित के पास वो डॉक्यूमेंट्स भी हैं जिसमें बाकायदा ये आंकड़े मेंशन्ड हैं कि आखिर सरप्लस फंड कितना था, किस इवेंट में कितना खर्चा हुआ और कितना बकाया है।
और अभी आप जो टेलीविजन स्क्रीन पर खर्चा देख रहे हैं, असल में यही खर्चा supreme court ने आम आदमी पार्टी की दिल्ली सरकार से मांगा है कि आप 3 साल के अंदर कितना आपने विज्ञापन पर खर्चा किया वो 2 हफ्ते के अंदर बताइए। लेकिन हम आपको अभी दिखा रहे हैं 1151 करोड़ रुपए, यानी कि 1151 करोड़ रुपए केजरीवाल सरकार ने विज्ञापन पर 3 सालों के अंदर खर्चा किया है। और यही डिटेल केजरीवाल सरकार को 2 हफ्ते के अंदर supreme court को देनी है, क्योंकि उन्होंने RRTS के लिए फंड्स नहीं होने की बात कही थी, जिसके बाद में supreme court की तरफ से कहा गया कि आपकी सरकार ने विज्ञापन पर पिछले 3 सालों में जितना खर्चा किया है वो आप 2 हफ्ते के अंदर लेके आइए। लेकिन Times now Navbharat आपको दिखा रहा है वही पेपर और जो हमें सूत्रों से मिले हैं, जिसमें साफ होता है कि 1151 करोड़ रुपए केजरीवाल सरकार ने पिछले 3 साल में अपने विज्ञापन पर खर्च किए हैं। और इसी के साथ ये सवाल अब supreme court में उठेंगे और कल देश की राजधानी दिल्ली के अंदर तमाम राजनीतिक दल इस बात को उठाएंगे कि आखिर केजरीवाल सरकार ने RRTS, जो एक महत्वपूर्ण योजना है जो दिल्ली से निकलने वाले तमाम लोगों को सुविधाएं देती है, चाहे वो यूपी से जुड़ता हो, चाहे वो राजस्थान से जुड़ता हो, चाहे वो हरियाणा से जुड़े, उन तमाम लोगों को फायदा पहुंचाने वाली इस योजना के लिए केजरीवाल सरकार की तिजोरी क्यों नहीं खुली।
बिल्कुल, और RRTS योजना के लिए देखिए दिल्ली सरकार को अपना शेयर, अपना हिस्सा देना था, लेकिन इतने बड़े परियोजना के लिए जो कि जनता के सरोकार से जुड़ी हुई है उसके लिए पैसे नहीं है। लेकिन पिछले 3 साल में, और देखिए यही डेटा supreme court में अभी सरकार को सबमिट भी करना होगा, 1100 करोड़, कोई मजाक नहीं है। जनता का ये पैसा सोचिए, 1100 करोड़ से अधिक का जो बजट है, सरकारी फंड है, ये सिर्फ अपने प्रचार प्रसार में और अपने एडवर्टाइजमेंट में खर्च किया। बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। शहजाद, 2 हफ्ते के भीतर supreme court ने केजरीवाल से जवाब मांगा था कि सरकार के पास कितना फंड है, RRTS योजना के लिए पैसे नहीं दे पा रहे हैं और प्रचार प्रसार में करोड़ों खर्च हो रहे हैं। और ये आंकड़ा Times now Navbharat पर अब तक आपने देख लिया होगा कि 3 साल में करोड़ 2 करोड़ नहीं, 1151 करोड़ का खर्चा हुआ है।
ये बिल्कुल सही है। 3 साल में 1100 करोड़ रुपए जो RRTS में डाल सकते थे दिल्ली की जनता के लिए, वो उन्होंने प्रोपेगेंडा विज्ञापन पर डाल दिया है। बाकी का पैसा करप्शन में और शीश महल में डाला है। इसीलिए जब आप शीश महल पे सवाल पूछते हैं तो नाविका जी से लेकर भावना को वो प्रताड़ित करते हैं और इसीलिए वो भ्रष्टाचार पर सवाल पूछते हैं। मनीष सिसोदिया को बेल भी नहीं मिलता है, पर उससे सवाल पूछते हैं तो वो फिर और भी प्रताड़ित करने के काम करते हैं। तो आपने बिल्कुल सही दिखाया है, 1150 करोड़ प्रोपेगेंडा में, बाकी का पैसा शीश महल में, जिस पे अभी सीएजी जांच हो रही है। नाविका जी की पत्रकारिता की वजह से वो सारे तथ्य बाहर आए हैं और फिर जो बाकी बचा पैसा था उन्होंने सब पैसा घोटाले में खा लिया है, शराब घोटाले में खासकर, इसलिए मनीष सिसोदिया को बेल नहीं मिल रही।
जी।
शहजाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।